Hello friends, welcome to my channel recipe and creativity. आप सब कैसे हैं? मैं आपकी दोस्त फिर से उपस्थित हूँ एक नई Recipe लेकर। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो शेयर, लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए फ्रेंड्स, हम अपनी Recipe को बनाना शुरू करते हैं। सर्दियों के मौसम में हमें हरी हरी सब्जियां खाने को बहुत मिलता है, तो आज मैंने बथुआ लिया है। बथुआ हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये विटामिन बी और विटामिन सी से भरपूर होता है। इसमें कैल्शियम, फास्फोरस, सल्फर और पोटेशियम पाया जाता है। फ्रेंड्स, हम बथुए को धुलकर काट लेंगे। मैंने बथुए को धुलकर काट लिया है। ये एक बाउल के करीब आया है। बथुए को बारीक बारीक सा महीन सा काट लेंगे। मैंने एक बाउल बथुआ लिया है, लेकिन आलू इससे कम लेंगे। फ्रेंड्स, हम अपने आलू को उबाल कर मैश कर लेंगे। मैंने अपने आलू को उबाल कर मैश कर लिया है। मैंने जितना बथुआ लिया है उससे कम आलू लिया है, क्योंकि हम बथुए के पराठे बनाने हैं, आलू के नहीं। आलू ज़्यादा हो जाएगा तो हमें आलू जैसा पराठा लगने लगेगा, इसीलिए हम बथुए को ज़्यादा लेंगे। हम अपनी स्टफिंग को फ्राई करने के लिए अपने मसाले ले लेते हैं। मैंने एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा लिया है, छः से सात कलियाँ लहसुन ली है और दो मिर्ची ली है। मिर्ची आप अपने स्वादानुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। को फ्राई करने के लिए एक चौथाई चम्मच हींग लेंगे, एक चम्मच सौंफ और जीरा लेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी लेंगे और आधा चम्मच काली मिर्च लेंगे। सौंफ और जीरा मिक्स है। तो चलिए अब हम अपनी कढ़ाई ले लेते हैं और आलू को फ्राई करते हैं। दो से तीन चम्मच ही हम तेल डालेंगे, ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करेंगे। जितने में फ्राई हो सके हम उतना ही तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे, कढ़ाई में चारों तरफ लगा देंगे और अब हम इसमें लहसुन डालेंगे, हुई मिर्च को डाल देंगे और अदरक को घिस कर डालेंगे इसमें। सभी को अच्छे से चला देंगे, थोड़ी देर से लाल सा होने देंगे। अब हम अपने इसमें मसाले डाल देंगे। हम पहले हींग डालेंगे, फिर हल्दी डालेंगे और अपने सारे मसाले इसमें डाल देंगे। अच्छे से चला देंगे सबको एक बार, फिर हम इसमें अपना आलू डालेंगे। अपने आलू को अच्छे से मिला देंगे इधर उधर पलट कर, ताकि सारे मसाले इसमें मिल जाए अच्छे से। और इसके बाद हम इसमें बथुआ डालेंगे। तो हम अपने बथुए को भी इसमें डालकर मिला देते हैं। सभी को एक साथ डालकर मिलाकर अच्छे से हम इसको फ्राई कर लेंगे। बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे ताकि ये चिप, नीचे चिपके नहीं। आप भी इसी तरीके से डालकर चला दीजिएगा। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे। सभी को अच्छे से मिला लेंगे। बथुआ हमारा पानी छोड़ता है, इसीलिए हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई करने पर इसका पानी सूख जाएगा और हम पराठे बनाएंगे तो स्टफिंग फटकर बाहर नहीं निकलेगी और हमें पराठे बेलने में आसानी होगी। सो फ्रेंड्स, देखिए हमारी स्टफिंग बनकर रेडी हो गई है। मैंने इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है, इसका पानी एकदम सूख गया है। हम अपनी स्टफिंग को ठंडा होने देंगे ताकि हमें पराठे बनाने में आसानी हो।
जब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक हम अपना डो तैयार कर लेते हैं। डो तैयार करने के लिए हम आटा को लेंगे और उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए मैंने अपना डो तैयार कर लिया है। मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला है और इसे सॉफ्ट सा गूँथ लिया है। आप भी इसी तरीके से गूँथिएगा क्योंकि आटा गूँथा हुआ सा रहता है सॉफ्ट सा, तो स्टफिंग फटकर बाहर नहीं निकलती है। तो मैंने अपनी स्टफिंग को एक बाउल में निकाल लिया है। अब आटे को लेकर एक छोटी सी लोई बना लेंगे और इसमें अपनी स्टफिंग को फिल करेंगे। स्टफिंग को फिल करने से पहले इसको हम बेलन से दो बार बेल लेंगे, थोड़ी सी बड़ी सी कर लेंगे। इस तरीके से फिल करने में हमें आसानी रहती है और हमारी स्टफिंग पूरे पराठे में फैल कर आती है। स्टफिंग हम थोड़ी सी ज़्यादा से ही भरेंगे ताकि हमारे पराठे में अच्छे से आए और इसका स्वाद अच्छा बने। इसी तरीके से आप देखिए इसको अच्छे से दबाकर बंद करिएगा। अपनी हथेलियों की सहायता से इसको थोड़ा सा प्रेस कर दीजिएगा और इसे गोल गोल सा घुमा दीजिएगा जैसे मैं कर रही हूँ। थोड़ा सा सूखा सा आटा लेंगे और अपनी हथेलियों से इसको थोड़ा सा बड़ा सा कर लेंगे गोल सा घुमाकर। इससे पराठा बेलने में आसानी होगी और पूरे में स्टफिंग हमारी आएगी और पराठा फटेगा भी नहीं। अब हम बेलन की सहायता से इसको हल्का हल्का सा बड़ा सा कर लेंगे, गोल सा बेल लेंगे। सो फ्रेंड्स देखिए हमारा पराठा बिल्कुल रेडी हो गया है और फटा भी नहीं है। हम पराठे को थोड़ा पतला बेलेंगे, मोटा सा नहीं बेलेंगे। फ्रेंड्स देखिए हमारा पराठा बेलकर रेडी हो गया है। अब एकदम सही आया है, फटा बिल्कुल नहीं है, कहीं से स्टफिंग बाहर नहीं निकली है। आप भी इसी तरीके से बेल लीजिएगा। चलिए हम आपको दूसरा पराठा बेलकर दिखा देते हैं। इसी तरीके से आप भी इसको फिल करिएगा, ये फटेगा नहीं, बिल्कुल भी बाहर आपकी स्टफिंग नहीं आएगी। हम अपने हल्के हाथों से इसको बेलेंगे। हमारा दूसरा पराठा भी बेलकर रेडी हो गया है। अब हम अपने तावे को रख देते हैं, इस पर तेल अच्छे से लगा देंगे और हम इसमें पराठा डालेंगे। पराठे को एक तरफ अच्छे से सिक जाने पर ही इसको पलटेंगे। मेरा पराठा एक तरफ सिक गया है, अब मैं इसे पलट देती हूँ। थोड़ा सा दूसरी तरफ भी सिक जाएगा तब हम इस पर तेल लगाएंगे। तेल आप अपने अनुसार कम ज़्यादा लगा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा पराठा फूलने लगा है अपने आप। मैंने इसे ज़रा सा भी प्रेस नहीं किया। आप हल्के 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 हाथों से ज़रा ज़रा सा इसको अगर प्रेस कर देंगे और दोनों तरफ से पलट कर सेकेंगे तो ये पराठा फूल भी आएगा और अच्छे से सीख जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा पराठा कितना फूला हुआ है और स्टफिंग फटकर बाहर भी नहीं निकली है। फ्रेंड्स मैं आपको एक और पराठा सेक कर दिखा देती हूँ। मेरा पराठा ये भी बहुत फूल कर आता है।
आप अपनी गैस का फ्लेम अपने अनुसार धीरे तेज कर सकते हैं। देखिए, मैंने बिल्कुल भी कुछ भी नहीं किया था और अपने आप फूलने लगा था मेरा ये वाला पराठा। तो फ्रेंड्स देखिए, ये भी पराठा कितना फूला हुआ है, इसी तरह आप सेक सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हमारा दूसरा पराठा भी सिक कर रेडी है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पराठे कितने अच्छे बने हुए हैं, इस सॉफ्ट से और मुलायम से हैं और स्टफिंग पूरे में आई है। चलिए हम इसे एक बार चेक करके देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे तोड़ा है और देखिए हमारी स्टफिंग पूरे में आई है और अच्छे से भर कर आई है। इसको खाने में बहुत ही स्वाद आएगा। मैंने हरी धनिया और टमाटर की चटनी बनाई है। आप कोई भी चटनी ले सकते हैं जिससे आपको अच्छा लगे, आप उसके साथ खा सकते हैं। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं, आप इसे डिनर में भी खा सकते हैं। फ्रेंड्स, आप बनाइएगा तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपके पराठे कैसे बने। मेरे पराठे तो बहुत स्वादिष्ट बने और शेयर लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए तब तक के लिए take care, bye bye. Next video में मिलते हैं। Thank you.